नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हेलो Biology में। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे reproduction के बारे में। reproduction क्या है, reproduction की इंपॉर्टेंस क्या है और यह कितने प्रकार के होते हैं। यदि हम बात करते हैं कि reproduction क्या है, तो reproduction वह बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसके थ्रू एक ऑर्गेनिज्म अपने ही जैसे ऑर्गेनिजम्स को प्रोड्यूस करता है, यानी कि उनको जन्म देता है। जैसे कि ह्यूमन हमेशा ह्यूमन बेबी को जन्म देता है, गाय हमेशा बछड़ा या बछड़ी को जन्म देती है, इसी तरीके से बंदर भी हमेशा बेबी बंदर को ही जन्म देता है। तो हर ऑर्गेनिज्म अपने ही समान ऑर्गेनिज्म को जब उत्पन्न करता है तो उस प्रक्रिया को हम कहते हैं reproduction. अब बात करते हैं कि ये इतना इम्पोर्टेंट पार्ट क्यों है किसी भी ऑर्गेनिज्म के लिए, किसी भी स्पीसीज के लिए, क्योंकि ये वह प्रोसेस है, ये प्रकृति का, ये जीव विज्ञान का वह प्रोसेस है जिसके थ्रू हम अपनी स्पीसीज को की जो पॉपुलेशन है उसे कंटिन्यू रख सकते हैं, यानी कि हम अपनी स्पीसीज को खत्म होने से बचा सकते हैं कि हमारे बाद भी हमारी स्पीसीज कंटिन्यू रहे, क्योंकि जो जन्मा है उसकी मृत्यु तो होगी, लेकिन मरने से पहले हम अपने ही समान जीवों को उत्पन्न करते हैं ताकि हमारी स्पीसीज कंटिन्यू रह पाए। इसलिए reproduction की प्रक्रिया हमें माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया से लेके हमारे जैसे एडवांस ऑर्गेनिजम्स में भी देखने को मिलती है। तो अब समझ में आया कि reproduction क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं इसके प्रकारों पर। तो मुख्य रूप से जो reproduction है वह दो प्रकार के, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। पहले बात करते हैं एसेक्सुअल reproduction की। एसेक्सुअल reproduction के दौरान जो ऑर्गेनिज्म है उसके जन्म में केवल एक ही पेरेंट्स का, एक ही पेरेंट का कंट्रीब्यूशन होता है। इस प्रोसेस से जो जन्मा ऑफस्प्रिंग होता है वो अपने पेरेंट का क्लोन होता है, यानी कि उन दोनों का जेनेटिक मटेरियल सेम होता है, उसमें कोई बदलाव हमें देखने को नहीं मिलता है। और इस प्रकार का जो प्रजनन प्रक्रिया है वो हमें देखने को मिलती है ज्यादातर लोअर ऑर्गेनिजम्स में। वहीं अगर हम बात करते हैं सेक्सुअल reproduction की, तो इसे हम एडवांस टाइप ऑफ reproduction भी कहते हैं, जो कि हमें हायर ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है। इसमें किसी भी जीव के जन्म में दोनों पेरेंट्स का कंट्रीब्यूशन होता है, जिसमें से एक नर यानी कि पिता और दूसरी मादा यानी कि माता होती है। और इसी कारण जो बच्चा सेक्सुअल reproduction के थ्रू जन्म लेता है वह जेनेटिकली अपने दोनों पेरेंट्स से कुछ अलग होता है, यानी कि वो अपने पेरेंट्स के मुकाबले में वेरिएशंस को शो करता है। तो बच्चों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। और यदि मेरे प्यारे स्टूडेंट, मेरे प्यारे दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ इसको Share करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।